गुड बॉर्निंग, बहुतिक विज्ञान की क्लास में आपका फिर से स्वागत है लास्ट लेक्चर में हमने वेतिकरण का गणिती विशलेशन अपने स्टार्ट किया था और उस गणिती विशलेशन में कोई दू कलासंबद स्रोत लिये थे जो एक ही स्रोत ऐसे प्राप्त हो रहे थे और परदे पर अपने पास वेतिकरण प्रतिरूफ बन रहा था और जो वेतिकरण प्रतिरूफ बनता था उसमें अपने तीवरता का फोर्मूला फाइंड आउट कर लिया था हाना और वो तीवरता का formula अपने पास क्या आया था i intensity आये थी i equal to i1 plus i2 plus 2 root i1 i2 i1 और i2 दोनों का multiple है फिर उन दोनों का root है cos alpha बाहर से लिया देता है ठीक है suppose मैं इसको समे कर नमबर जो भी था किल बाहर आया 13 हाना? वो दे देता हूँ यह 12 ए ले देता हूँ चलो यह वहला समेकन अपने पास आगया था यह तीवर्ता का समेकन था परणामी तीवर्ता जो आपनको परदे पर मिल रही थी उसका मान था ब इस समेकन में आप देख रहे हो कि जो लास्ट्रम है अपने पास कोस अलपा है यानि कि अगर रख दे यहां तो अपने पास particular point के लिए क्या जाएगी तीवरता की value आ जाएगा और यह alpha किस पर depend करता है 5 पर और 5 किस पर करता है डेल्टा अक्स पर ठीकता है तो अपन करेंगी alpha कमान किस पर depend करता है 5 पर और 5 किस से आया था डेल्टा अक्स से इसका मतलब अगर अगर अपन क्या करें यह जो परदा लेते हैं इस परदे पर सपोच अपने पास S1 और S2 से यह तरंगे पहुंचती थी य तो उनमें कलांतर यह यहां से यहां तक देखा था अपने डेल्टाक्स यह तेखा था ना डेल्टाक्स अगर कहेंगी point यहां ले लिया तो यहां ले लिया तो यह स्तिती रहेगी अपने बास और यह स्तिती रहेगी तो अब की बार अपने बास क्या रहेगा यह अलग रहे फाई और फाई चेंज होगा तो कौन चेंज होगा अल्फा क्योंकि अल्फा की विल्फ नेकल देखे थी टैनि इनवर्स की रूप में यह वाली स्थितिय अपने पास आजाती है अब इसके लिए अपन दो मेत्वकुन स्थितियां जो बताते हैं वेतिकर्ण के लिए वो कहां तक रेंज करेगा अब ध्यान दो जरा कॉस अल्फा है यह कहां से कहां तक रेंज करता है माइनस वन टू प्लस वन तक इसके मिनिममम वेल्यू स्केल पर कितनी होगी माइनस वन और मैक्सिमम कितनी रहेगा अबने पास प्लस वन तो जब मैक्सिमम वेल्यूस की रहती ह suppose यह दी cos alpha cos alpha equal to कितना रहे plus 1 रहे यह value किसके लिए आती है alpha की then yeah that is क्या रहेगा alpha command क्या रहेगा alpha बरावर कितना रहता है या तो alpha command 0 हो तो cos alpha 1 रहेगा या cos इस alpha command कितना हो 2 pi हो तो भी alpha cos alpha value 1 देगा या कितना हो 4 pi हो तो भी आपको value क्या देगा यही देगा समझ गए अब अब बन कहरेंगे अगर ये value अपने पास आती है तो उस इस्तिति में अपने पास क्या अगर minus में भी तो भी कोई बात नहीं है 0 plus minus 2 pi plus minus 4 pi ये भी आप आराम से लिख सकते हो ठीक है यानि अपन कहें कि इसको अपन alpha को क्या बताना चाहें 2 and pi बताना चाहें alpha को क्या बताना चाहें 2 and pi इसका मतलब क्या हुआ जहाँ n क्या है जहाँ n 0, 1, 2, 3 कोई पूरण आंक है integer number है ये स्तिति अपने पास हो सकती है तो अपन कहरेंगे alpha कमान अगर अपने पास 2 and pi है यानि pi का sum गुणज इसको मैं क्या कह सकता हूँ pi का sum गुणज integer multiple even integer multiple ये धान रखना pi का even integer multiple हो sum गुणज हो तो ऐसी स्तिति में alpha कोस alpha क्या देगा आपको 1 देगा और ऐसी स्तिति में समीकन 12 से क्या मिलेगा समीकन 12 से i कितना मिलेगा i बराबर i1 plus i2 plus 2 root i1 root i2 cos 5 कितना हो cos alpha कितना हो गया 1 हो गया इसको मैं एक formula लिख सकता हूँ कि इसका i बराबर root i1 plus root i2 का whole square या तो ये formula लो काम में या एक ही बात है समीकन 14 ये आपके पास तीवरता देगा और ये तीवरता भी कौन सी रहेगी i equal to i maximum क्योंकि cos alpha कमान अधिकतम लिया अपने तो i max कितनी हो जाएगी maximum तीवरता कमान ये अपने पास आएगा ठीक है तो अगर अपने पास दो स्रोत अपने पास है s1 और s2 के ला संबद उन से तरंगे अधारोपित होती है और परदे पर वितिकन परती रूप बनाती है तो जहां maximum intensity मिलेगी maximum तीवरता मिलेगी वहां उस तीवरता की value क्या रहेगी root i1 plus root i2 का hall square होगा और वो स्थिति कौन सी होगी कि alpha कमान क्या रहेगा πाई का समगुनज रहेगा अगर पथांतर की रूप में देखना चाहेगा तो क्या स्थिति रहेगी पथांतर कितना होना चाहिए कलांतर अगर phi sorry alpha है तो इस स्थिति में चूकी पथांतर क्या होता है 2pi upon lambda into sorry lambda upon 2pi into कलांतर यह आपके पास क्या आता है पथांतर आता है तो अपने पास क्या आ जाएगा पथांतर जिसको मैं क्या कह दूँ डेल्टा कह दूँ कि डेल्टा कितना होना चाहिए पथांतर लेम्डा अपॉन 2 पाई एंटू कलांतर कितना 2 एंट पाई 2 एंट पाई ठीक है तो कितना गया, पाई से पाई गया तो delta कितना होना चाहिए and lambda and कौन सा है, वो ही है यह अपने पास क्या होना चाहिए पथांतर का मान होना चाहिए यानि lambda का integer multiple lambda का पूर्ण गुणज अपने पास है या और, मैं इसको ऐसा भी तो लिख सकता हूँ delta बराबर क्या होना चाहिए 2n into lambda by 2 तो मैं क्या कह सकता हूँ इसको lambda by 2 का सम गुणज यानि अगर पथांतर अपने पास lambda by 2 का सम गुणज है तो ऐसी स्थिती में परदे पर कौन सी स्थिती बनेगी अधिक्तम तीवरता की स्थिती बनेगी और इस अधिक्तम तीवरता की स्थिती को क्या कहा जाता है संपोसी वितिकरण इस केस फस्थ को क्या नाम देपन संपोसी वितिकरण क्या नाम दूँ मैं संपोसी वितिकरण ये संपोसी वितिकरण होता है कि जब तरंगे समान कला में अध्यारोपित होती है एक दूसरे के साथ तो परदे पर उन बिंदू पर क्या मिलता है तिवरता गमान अधिकतम मिलता है इसलिए उस इस्तिति को क्या का जाता है संपोसिवेतिगन का जाता है ये सिंपल से अपने पास बात थी ठीक है आई मैकसिमम को अपने एक छोटा सा तरीका और भी देखें आई मैकसिमम को और भी कैसे लिख सकता हूँ हाँ ये दो चीज़ जरूर आप ध्यान रखना कि अल्फा है वो कितना होना चाहिए अल्फा का मान अल्फा का मान पाई का समगुनज होना चाहिए और पथांतर है डेल्टा डेल्टा क्या होना चाहिए लेमड़ा बाई 2 का समगुनज होना चाहिए ठीक है को दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए नेक्स देखो अपन क्या देखते हैं यहाँ ये जो आई मैकसिमम है इस आई मैकसिमम को देखें किसके रूप में आयाम की रूप में कई बार नुमेरिकलों में ये क्यूशन्स पुछे जाते हैं तो अपन जानते हैं कि आई मैकसिमम है वो कितना होगा रूट आई वन रूट आई वन तो मैं इसको क्या लिख दूँ root i1 को मैं क्या लिख दू k into क्या लिख दू e m1 square plus root k e m2 square kaholi square तो i max कितना हो गया root k square बहार आएगा तो k बहार आजाएगा bracket में क्या बचेगा e1 e m1 plus e m2 इसका hali square यह अपने पास हो तो अधिक्तम जो तीवर्ता होगी वो i am के योग के वर्ग के तुल्ले होगी यदी मैं एक चीज कहूँ कि यदी i am बराबर है e m1 बराबर e m2 और इसका मतलब क्या हुआ कि i1 बराबर क्या हो गया i2 that means इसको अपन किसके equal मान ले i0 के equal मान ले इसका मान कितना है i0 है तो ऐसी स्थिति में maximum थी वर्दा कितनी होगी i max i maximum कितनी होगी देखो जरा root i1 इसके जिगा मैं क्या लिश कितना है root i0 root i0 root i0 plus root i0 का hall square कितना हो जाएगा 2 root i0 का hall square इसका मतलब कितना होगा 4 i0 ये स्थिति अपने पास आएगी यानि कि इस स्थिति में अपने पास तीवर्दा का मान क्या मिलेगा अकेला जो अपने पास स्रौत है कला संबद स्रौत उसके कारण जो तीवर्दा आती है उसका 4 गोना मिलेगा अगर maximum कि स्थिति देखते हैं ऐसी स्थिति में कि आयाम क्या दोनों का बराबर है तो इस स्थिति में अपने पास जो तीवर्दा मिलते है किसी भी एक स्रौत से उत्मन तरंगों की तीवर्दा की कितनी उनी मिलती है 4 गोनी मिलती है ये वेतिकर्ण का प्रभाव होता है समझ गे तो अबन करेंगे अगर तरंगे अध्यारोपित होती है तो अध्यारोपन के पच्छा दोनों की तीवर्दाओं का योग नहीं उससे भी ज़्यादा मिलता है तीवर्दा का मान हाना ये वेतिकर्ण होता है ठीक है, तो इस प्रकार से अपन किसको समझा सकते हैं, संपोसी वेतिकर्ण को, दूसरा इसका जो case है, वो कौन सा है, विनासी वेतिकर्ण, case second, case second, वो देखो क्या है, विनासी वेतिकर्ण, destructive interference, पहले वाला constructive interference बोला जाता है, इंगलिस में, हाँ, ये दी अपने पास क्या स्थिति हो, ये दी अपने पास, cos alpha कितना हो, minus 1 हो, या that is, इसका alpha का मान कितना हो, minus 1 कब होगा ये, जब इसका मान कितना होगा, pi होगा, 3 pi होगा, 5 pi होगा, and so on, देखो, यह minus भी consider करना है, द्यान रखना, आपको मैंने लिखा नहीं, उसमें पहले वाले में भी, आराम से आप इसको consider कर सकते हो, plus minus pi हो, चे plus minus 3 pi हो, चे plus minus 5 pi हो, उसमें भी आप क्या करोगे, alpha का जो मान दोगे, वो plus minus 2 and pi लोगे, अपने लिखा नहीं है, plus minus कोई बात नहीं, बता है, कि बही plus minus दोनों ही ले सकते हो, आप scale पे, कोई दिक्केत नहीं है, कलांतर की विल्ल्यो अपन को चाहिए, वाँ पर, तो यहा 2 and minus 1 pi, अब आप कहोगे सरी है, minus 1 नहीं क्यों लिया, plus 1 क्यों नहीं लिया, हाँ, ले सकते हो, और मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, alpha बराबर 2 and plus 1 pi, लेकिन ध्यान रखना ही, and उतना लेना है कि पहला कितना है, कलांतर का मान, pi आए, तो कि यह, and बराबर 1 लेलू, है पाई आजाएगा, तो यह, here, and कितना होगा, 1, 2, 3, 4, इस case में, अगर 2 and minus 1 लेते हो आप तो, इस case में क्या हो जाएगा, here, and equal to 0, 1, 2, 3, dot, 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 क्योंकि यह, and 0 लेते ही, पाई आजाएगा, alpha की जो पहली value है, ठीक है, यह वाली स्थितिया अपने बाहर साती है, तो pi का क्य अगर ऐसा है, तो अपने बास यह, दूसरी वाली वेतिकरण की स्थिति प्राप्त होती है, जिसको अपन क्या कहते हैं, विनास्य वेतिकरण कहते हैं, इसमें क्या होगा, समीकरण 12, एसे फिर से अपन वही देखते हैं, समीकरण 12, एसे, क्या होगा, I equal to, I minimum मिलना चीए, य यहाँ, cos, alpha, minus 1 होगा इन सभी के लिए, तो कितनी हो जाएगी value, minus 1, इसको अगर अपने एक साथ लिखें, तो क्या हो जाएगा, I minimum, root I1 minus root I2 का hall square, यह अपने पास समीकरण होगा, और समीकरण नंबर कितना आगया यह, अंदरा दे सकते हैं, इसको, ठीक है, यह minimum तीवरता म लेगी उन स्थितियों में, देखो, दोनों की तीवरताओं का under root लेकर कि उसका अंतर फिर वरग है, ध्यान रखना इस बात का, इसमें numerical पूछा जाता है, most of times, यह तीवरता अपन को प्राप्त होती है, यह स्थिति कौन से होती है, minimum intensity मिलती है, यह स्थिति क्या कहलाती है, और अगर इसको देखना चाहें, किसके पदों में देखना चाहें, आयाम के पदों में देखना चाहें, तो क्या होगा यहां, यह minus हो जाएगा, यह क्या होगा, minus होगा, और यह तीवरता क्या होगी, देखो, minimum होगी, यह minimum intensity आपको मिल जाएगी, em1 minus em2 का hall square, इसके proportional रहेग अगर अगर फिर से वही बात करें कि अगर दोनों का I am कमान बराबर होता, हम कहते हैं कि I am क्या लेना है दोनों का बराबर लेना है, क्यों लेना होता है, उसमें क्या होता है, देखो, यह चीज आपको यह clear होगी, एकदम से, कि em1 बराबर em2 ले लिया, यह e not ले लिया, suppose, i जीरो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब ये हुआ कि जो विमानसी वेतिकनवाल स्थितिय वह इंटेंसिटी इसकोड ब्राबर होते हैं क्लियर्ली ज्यूर मिलते हैं अगर आयाम बराबर चुरा नहीं हो दोनों में देखो, maximum intensity है, minimum intensity, थोड़ा difference तो लेकिन clear picture नहीं मिलती, इसलिए अपन कहते हैं कि जब तक आयाम बराबर नहीं लेते हैं अपन लगबग, तो ऐसी स्थिति में अपन को जो वेतिकन परतिरूप मिलता है, वो एकदम से contrast उसका अच्छा नहीं मिलता, clear नहीं मिलता कि कहा maximum थार, कहा minimum start हो गया, यह वाली स्थिति होती है, अब यह स्थिति आप देख रहे हो कि minimum अपने पास कितनी मिलती है, आम बराबर नहीं कि स्थिति में 0, और maximum कितनी मिलती है, किसी एक स्रोत के काण intensity की 4 गुनी मिलती है, यह नहीं घटना थी, अब देखो क्या होता है, इ उन्यमेरिकल क्या रहती है, आप से पूछा जाता है कि जो तरंगे हैं उनका आयाम आपको दिया रहता है, कई बार तीवरता हैं आपको दियू ही होती है, और उस case में आप से क्या पूछता है, I maximum upon I minimum, इनका अनुपात पूछता है, ध्यान रखना, इनका अनुपात पूछ upon root I1 minus root A, I2 का hall square, I1 और I2 आपको दिया होता है, या क्या दिया होता है, आयाम का अनुपात दिया होता है, या अपने इसको किसके बराबर बता सकते हैं, के आपके पास आया था बाहर, स्क्वारों के बाहर आ गया था, और यहां क्या बच्चा था, EM1 plus EM2 का hall square upon, के यहां बाहर आ था, EM1 minus EM2 का hall square, के से तो के के इसी लोगा, तो अपन बताता है कि इस रूप में, या और और भी इजी तरीके से आप solve करना चाहो, तो क्या मिलता आपको formula, Imax upon, Iminimum कितना मिलता है, देखो, इसमें से root I2 common लो, क्या common ले लो, root I2 common ले लो, या root I2 का, इसमें से भाग लगा दो, इसमें भाग लगा दो, यहां 1 बत जाएगा, यहां बता में आ जाएगी, हाना, और वो root I2 बाहर आएगी, तो क्या आएगी, I2 बाहर आएगी, हाना, यहां से भी root I2 बाहर आएगी, तो I2 बाहर आएगी, दोनों कट जा का हॉल स्कॉर क्योंकि तीवर्थाओं का अनुपात आपको दिया होता तो आप डारेक्ट या पूट कर सकते हैं अनुपात या आयामों का अनुपात आपको दिया होता है इम2 बाहर ले लो कोमन, इम2 स्कॉर ऐगा, यहां भी EM2 square cancel हो जाएगा, अंदर क्या बचेगा, EM1 upon EM2 plus 1 का hall square upon EM1 upon EM2 minus 1 का hall square, यह अपन को मिलेगा, ठीक है, को दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए, इस परकार से अपन यह formal apply करके direct क्या कर सकते हैं, तीवरताओं का ratio find out कर सकते हैं, maximum और minimum तीवरताओं का, ठीक है, इसके आगे अपन स्तिती देखते हैं एक और, इस वैतिकान से समंदित curiosity होती है कई बार, कि ऐसा क्यों होता है, तो वो अपन देखते हैं, होता क्या है, यह हम यह कह रहे हैं कि तीवरता maximum तो I am बराबर लेने की condition देखे हैं एक simple example, कि आयाम बराबर लेने की तीवरता मैक्सिमम तो मिलती है, 4 I not, और minimum किती मिलती है, 0, तो देखो होता क्या है, इसका आपन ग्राफ हीचे, इसको मैं एक नाम देदेता हूं, यहां, तीवरता वित्रण वक्र, वेतिकरण में, प्रतिरूप में, तीवरता वित्रण, किस परकार से तीवरता वित्रण होती है, उसको अपन ग्राफ के द्वारा देखते हैं, किसके द्वारा देखते हैं, ग्राफ के द्वारा देखते हैं, देखो क्या मिलता आपको, तीवरता जो मिलती है, त्रस मिलती है, यह तीवरता मिलती है इस एक्सिस पे अपन क्या ले रहे हैं पाई ले रहे हैं इंटेंसिटी ले रहे हैं तीवरता और इस एक्सिस पे क्या ले रहे हैं अलफा ले रहे हैं जो कलांतर वाली स्थिति है मेट पॉजिशन जीरो है अलफा कमान यहां कितना है π, यहां कितना है 2π, यहां कितना है 3π, यहां कितना है 4π, यहां कितना है 5π and so on इस side scale के देखो के तो minus 5, बताया था नहीं कि minus 5 नहीं मिले सकते हैं आपको दिक्कत नहीं है एक ही बात मिलेगी आपको 2π, यह 3π, minus के हैं यह, यह minus का 4π, यह minus का 5π and so on यह जो maximum least मिलता है ना ती वर्ता का ही है maximum warmth हाँणा ही समान आयाम की स्थिती में क्या मिलता है इसका man 4i0 क्या मिलता है 4i0 मिलता है और यहां क्या मिलता है 0 मिलता है हाँणा इन दोनों का और श्चत मान देखें average वो कितना कितना होगा 4i0 प्लस 0 अपॉन 2, कितना ना चीए, 2I0, यह average value आपको मिलेगे, बीच वाला, यह average value रहती है, अपने बास तीवर्ता की 2I0, देखो, average value यह क्या होता है, तीवर्ता अधिक्तम भी जाती है, और किधर आती है, minimum की ओर भी जाती है, तो इसमें क्या कहा जाता है वेतिकन परती रूप में, कि maximum स्थितियों पर जो तीवर्ता रहती है, Imax की स्थिति रहती है, वो कितनी रहती है, दोनों जो अपने बास प्रकास रोत हैं, उन में maximum के लिए cost alpha 1, तो दोनों प्रकास रोतों में I1 plus I2 plus 2 root I1, I2, यह max मिलती है, और दोनों प्रकास रोतों के लिए I minimum कितनी मिलती है, I1 plus I2 minus 2 root I1, I2, समझ रहे हैं बाता, यानि maximum जो peak positions हैं, उन पर तीवर्ता दोनों प्रकास रोतों जो आपके पास कला सम्मत हैं, उनकी तीवर्ताओं के योग से इतना मान ज्यादा मिलता है, यानि वहां इतनी तीवर्ता ज्यादा मिलती है, जब कि minimum positions पे क्या मिलेगा आपको I1 plus I2 से इतना मान कम मिलेगा, यानि जितना peak value पे ज्यादा shift हुआ, उतना minimum पे कम हो गया, इसका अवरेज तो क्या रहा दोनों का, उतना ही रहा, इसलिए अपन कहते हैं कि ऐसी इस्तिती में क्या होता है, और इन दोनो जितना मान यहां कम होँआ, उतना shift कहा हो गया, peak पर shift हो गया, उतना मान यहां कम हो गया, इसलिए अपन कह रहे हैं कि वेतिकर्ण जो परतिरूप अपने पास मिलता है, उस वेतिकर्ण परतिरूप में तीवरता intensity, जो उर्जा का एक रूप होता है, वो क्या होता है, उपर shift हो जाता है, नीचे जितना मान कमवा उतना मान उपर shift हो गया, पीक पर बस इतना ही फर्क पड़ा, energy कही loss नहीं हुई, इसलिए वेतिकन परतिरूप में जो तीवरतावित्रन है वो किसका पालन करता है उर्जा सरक्षन के शिध्धांत का यानि वेतिकन जो परतिरूप है वो किस पर अधारित होता है उर्जा सरक्षन के शिध्धांत पर उर्जा सरक्षित रहती है समझगे बात इसमें को दिककत इसमें नहीं होनी चाहिए अब इसमें एक चोटा से question और arise होता है, आपके लिए क्या राइज होता देखो कि अगर intensity तो मान लिया अपने की लगबग समान हो सा पूच और यहाँ पन 5B fix ही मान रहे थे 5B क्या मान रहे थे fix ही मान रहे थे तो अगर ऐसा हो कि यह कलांतर बदलता रहे कलांतर क्या हो दोनों स प्रकास रोत से आने वाले तरंगे अपने कहा कि कला संबद दो नीची अगर नहीं हो तो क्या होगा अगर कला संबद नहीं हो तो क्या होगा तो देखो अगर अपन कहेगी I और यह I है सपोज दोनों प्रकास रोता है उनके लिए यह दी I1 बराबर I2 बराबर I0 नियत है मान लिया आपने यानि दोनों के I0 क्या है समान है और उसकी value सपोज constant अपने पास नियत value है कोई अब आपन कहारें कि alpha क्या हो रहा है change alpha क्या हो रहा है change हो रहा है ती वरता दोनों की समान है और alpha क्या हो रहा है change हो रहा है प्लस i0, प्लस 2, root, i0, i0, cos alpha, alpha change हो रहा है, इसलिए cos alpha भी क्या होगा, change होगा, ऐसी स्थिति में क्या होगा, i बराबर, ये 2 i0, ये भी i0, 2 i0, common आ गया, यहां क्या बच गया, 1, और यहां क्या बच गया, cos alpha, cos alpha का जो formula होता है, उसमें minus 1 आता वो देखो कि plus 1 इसके साथ है तो क्या होगा i बराबर 2i naught 1 plus cos alpha 2 cos square alpha by 2 minus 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 के ज़िए i कमान कितना बच गया i कमान 2i naught और 2 अल्रेड़ी अंदर है तो कितना होगा 4i naught cos square alpha upon 2 चुक्कि देखो alpha change हो रहा है alpha क्या हो रहा है changing परिवर्तित हो रहा है तो ऐसे इस्तेते में अपने बाद स्तिवर्ता है वो fix नहीं मिलेगी वो भी क्या मिलेगी change होती भी मिलेगी बहुत ज्यादा change नहीं होगा और ऐसे इस्तेते में क्या होगा इसका average value open देखना चाहे है कि average कितना रहेगा तो ऐसी स्थेते में, then, I average कितना रहेगा, इसको मैं ऐसे भी लिख दूँ, I average, कितना रहेगा, 4 I naught, और ये जो cos square alpha upon 2 है, इसका average, अब जानते हो, cos square theta का average कितना होता है, half, अब जानते हो, चूंकि, cos square theta, इसका average कितना होता है, half, एक पूरे चक्कर के लिए, तो यहाँ, I average कितना हो जाएगा, अपने पास, 4 I naught, into 1 by 2, तो I average कितना मिलेगा, अपन को, 2 I naught, जो को वास्ता में, average value ही है, इसका अब जो तीवर्ता मिलेगी, इस सिस्तिति में, वो average value कि just अगल बगल मिलेगी, average value कि क्या मिलेगी, just आसपास मिलेगी, यानि लगबग average time आनती वर्ता का देखने को मिलेगा, जब तीवर्ता average सी मिल रही है, सब जगह है, तो वेतिकरण थोड़ी हुआ, वेतिकरण में तो सपस्ट दिखता है variation, maximum, minimum, maximum, minimum दिखता आपको, इसलिए कलांतर अगर समय के साथ, बहुत तेजी से परिवर्तित होता है, तो इस स्थिति में क्य होता है, इस स्थिति में अपने पास वेतिकरण प्रतिरूपस पश्ट दिखाई नहीं पढ़ता अपन को, लगबग एक समान सा प्रकास अपन को क्या होता है, दिखाई पढ़ता है, यह अपने पास वेतिकरण की क्या थी, गणितिये वे अख्या थी, अब next class में अपन क्या जाता है, नॉर्मली सपोज एक example लेता है कि आपके लिए जो दो प्रकास रोत दिये गए हैं, आपको कितने प्रकास रोत दिये गए हैं, दो प्रकास रोत दिये गए हैं, और आपको कितना दिया गया है सपोज, तीन अनुपात, एक दिया गया है, आपसे कहा जाता है कि तो इस लिस्तिते में आपको क्या find out करना है आपसे कहता कि अधिक्तम वन्यूंतम ती वरताओं का अनुपात किसका अनुपात अधिक्तम वन्यूंतम ती वरताओं का अनुपात आपसे पूछता ऐसी कंविशन है क्या देखा था कि i max upon i minimum क्या था अपने पास root ऐसे आया था यह तो किस के रूप में था तीवर्ताओं के रूप में अगर तीवर्ताओं का अनुपाद दिया होता तो और आयाम का रूप देख रहें तो अपने पास के मिल रहा था em1 upon root em2 plus 1 का all square upon root em1 यह थोड़ी था आयामो का रूपाद em1 upon em2 direct em1 upon em2 minus 1 का all square इन का मान दिया गया है यह रहा रख दो मान कितना 3 em1 3 em2 1 है पने पास तो 3 em1 का मान बट्ट em2 का मान 1 plus 1 का all square upon 3 बट्ट 1 minus 1 का all square कितना तीन रेक चार और यह 2 minus 3 minus 1 2 कितना हो गया चार का all square upon 2 का all square 16 बट्टे 4 ठीक है तो कितना हो गया चार अनुपाद 1 यह प्रपास वे लिए ठीक है ऐसे आपको तीवरताओं का मान दे सकता है और क्या कर सकता है पूछ सकता है कि maximum और minimum तीवरताओं का अनुपाद है कितना होगा ठीक है धन्यवाद